Hello students, welcome to my channel, this is Roshan Sir Maths. आज हम सॉल्व करेंगे सेवेंथ क्लास एक्सरसाइज चैप्टर फोर्थ, जिसका नाम है line and angles. Line and angles. My dear students, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से, सभी को एक इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं मैं कि अगर आप इससे पहले के थ्री चैप्टर्स अगर चेक करना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में सारे chapters each and every question available है, वहां पर जाकर चेक कीजिए। और साथ ही साथ तेलुगु के सेकंड लैंग्वेज तेलुगु के और लेसन्स अपलोड है, चाहे तो आप वहां पर भी जाकर तेलुगु के सभी लेसन सुन सकते हैं, ईच एंड एवरी लेसन। आज हम सॉल्व करेंगे लाइन एंड एंगल्स का एक्सरसाइज वन। देखिए यहाँ पर एक्सरसाइज वन देखिए, और ये क्वेश्चन ये चैप्टर फिगर बेस्ड चैप्टर है। अब देखिए ए बी है, A B, name the figure of the draw below, इसका नेम दे देना है हमको। ए बी अगर देखेंगे तो आप क्या लिखेंगे, इसको लाइन सेगमेंट ए बी बोलकर लिखेंगे, लाइन सेगमेंट ए बी इस तरह आप लिखेंगे। ये जो है ये रे है, तो यहां पर लिखेंगे रे सी डी, सी डी। ये जो है लाइन है, देखिए ये रे है स्ट्रेट आ रही, ये लाइन सेगमेंट है। और ये एक्स वाई यहाँ पर पॉइंट्स देखिए, ए एंड बी को यहाँ पर पॉइंट्स है, तो इसको इसलिए हम लाइन सेगमेंट कह रहे हैं। ये स्ट्रेट जा रही है, इसको हम इसलिए रे कह रहे हैं, और इसके अंदर एक ही एरो है जिसकी वजह से रे कहा जा रहा है। यहाँ पर दो एरोस है और लाइंस सेंटर में है, तो इसलिए हम इसको आ, क्या कहेंगे, लाइन कहेंगे, लाइन एक्स वाई। और ये तो पॉइंट है, सिर्फ इसको हम पॉइंट्स कह सकते हैं इस तरह। अब यहां पर क्या करना है, draw the figure for the following. इसके आपको क्या करना है, फिगर्स ड्रॉ करना है। देखिए फिगर्स ड्रॉ करेंगे। फर्स्ट क्या कह रहा है, ओ पी, ऊपर एक लाइन दिया है ओ पी, तो इसको फर्स्ट बिट आप क्या कर सकते हैं, यहां पर ओ लिख सकते हैं, ये पी हो जाएगा इस तरह एक लाइन। ये पॉइंट एक्स का मतलब ये पॉइंट दे देना है, सिर्फ एक्स लिखना है, second bit. Third bit R S है, यहाँ पर एक लाइन सेगमेंट है, इसलिए आप क्या कर सकते हैं, ये आर एस इसको लाइन दे देना है, आर एस। थर्ड वाला सी डी है, दोनों जस्ट लास्ट में पॉइंट आपको दे सकते हैं, फोर्थ सी और ये डी। ये फिगर्स इसके ड्रॉ करें। नेक्स्ट देखिए, नेम द ऑल पॉसिबल है, इसे पूरों के नेम्स दे देना है आपको, बहुत आसान है। नेम्स पहले ए बी दे सकते हैं, उसके बाद ए सी दे सकते हैं, उसके बाद ए डी दे सकते हैं, ठीक है, उसके बाद बी सी, उसके बाद बी डी, उसके बाद सी डी, इस तरह आप दे सकते हैं। क्या क्या लिखेंगे, A B, A C, A D, उसके बाद बी सी, बी डी, उसके बाद सी डी। इस तरह आपके पॉसिबल जो लाइन्स है वो आप लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए फोर्थ क्या कह रहे हैं, write any few examples of angle that you have observed around. गोल आपके अराउंड में कौन से कौन से है, कुछ एग्जाम्पल्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स आते हैं यहाँ पे। The angle formed when the, uh, scissor in the open, जैसा कैंची अगर हम ओपन कर रहे हैं हम लोग, कैंची को ओपन करते हैं एक एंगल बनता है, यहाँ पर एक एंगल बनता है। इस तरह के आपको, uh, कुछ पॉइंट्स आपको लिखना है। तो फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे, first point pen paper, pen paper का एक है, क्योंकि पेन को ऐड करें तो यहाँ पर एक एंगल बन जाता है। और सेकंड वाला लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, अ, corner of the, uh, corner of the table, table का कॉर्नर भी एंगल बनेगा। और उसके बाद third, made by wicket with the cricket pitch आप लिख सकते हैं, made by wickets with the, uh, cricket pitch. Cricket pitch से आप जब विकेट देखेंगे तो क्या हो जाएंगे, विकेट्स एंगल में रहेंगे, वहाँ पर भी एक एंगल बन रहा है। तो इस तरह बहुत आप से एग्जाम्पल्स आप लिख सकते हैं। क्लॉक का एग्जाम्पल, घड़ी का एक भी एग्जाम्पल आप बहुत सारे लिख सकते हैं। चलिए उसके बाद देखिए ये एंगल्स को देखना है। तो ये जो एंगल रहता है इसके लिए आपको क्या करना होगा, अच्छी तरह एंगल्स याद करना है। ये जो एंगल है देखिए, ये इसको, इस एंगल को कहते हैं हम एक्यूट एंगल कहते हैं। ये एंगल होगा ऑप्टस एंगल होगा, और ये एंगल होगा राइट एंगल होगा, और ये एंगल होगा यहाँ पर, ये एंगल को हम एक्यूट एंगल दोबारा कहेंगे, और ये एंगल को कहेंगे हम ऑब्ट्यूस एंगल। ऑब्ट्यूस एंगल, ये एक्यूट एंगल है, ये ऑप्टस एंगल है, राइट एंगल है, ये एक्यूट एंगल है और ऑप्टस एंगल। इस तरह ये एंगल्स के नेम से आप लिख ले सकते हैं। चलिए सिक्स्थ में देखिए, name the all possible angles you can find the following figure which use acute, right, obtuse and straight angle. इसके अंदर पूरा एंगल्स मिलकर है, एक्यूट एंगल भी है और राइट एंगल भी है, ऑब्ट्यूस एंगल भी है, स्ट्रेट एंगल भी है। तो इसके पॉसिबल वैल्यूज, सारे पॉसिबल वैल्यूज ए ओ एफ लिख सकते हैं, ए ओ ई लिख सकते हैं, ए ओ डी लिख सकते हैं, ए ओ सी लिख सकते हैं, ए ओ बी भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बहुत सारे वैल्यूज लिखेंगे। चलिए पहले देखेंगे, यहाँ से लिखेंगे angle A O F, A O F, उसी तरह एंगल ए ओ ई, उसी तरह एंगल ए ओ डी, उसी तरह angle A O C, O C, और ये हो गया। उसके बाद एंगल ए ओ बी, ठीक है, यहाँ तक हो गए। अब उसके बाद यहाँ पर से लिख सकते हैं एफ ओ ई, पूर्व से स्टार्ट कर सकते हैं, angle F O C, F O E, उसके बाद एफ ओ डी, उसके बाद एफ ओ सी, उसके बाद एफ ओ बी, इस तरह आप इसको लिख सकते हैं। उसके बाद ई से लिख सकते हैं, E O D, E O C, E O B, E से हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब डी से भी लिख सकते हैं यहाँ पे डी ओ सी, उसी तरह D O B, D O B, फिर लास्ट वाला C O B, C O B. इस तरह ये एंगल जितने चाहे इतने आप इसे बना सकते हैं। चलिए उसके बाद which of the following pairs lines are parallel, जो पैरेलल है वो पैरेलल रहेंगे, जो पैरेलल रहेंगे वो पैरेलल नहीं रहेंगे, इसको आप लिखना है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक बार देख लेंगे इस वाले क्वेश्चन को। इस वाले क्वेश्चंस में ये सारे एंगल्स हम लिखे हैं, ये सारे एंगल्स। अब ये एंगल्स में नेम्स देना है। देखिए यहाँ पर ए ओ ई, ये ए ओ ई ये हो जाता है आपका एक्यूट एंगल हो रहा है यहाँ पे। उसी तरह एफ, ये एफ ओ और उसी तरह E, F O E, F O E ये भी एक्यूट एंगल हो रहा है। तो इस तरह एंगल्स आप इसके अंदर देख सकते हो। जैसा ए ओ ई ये राइट एंगल ट्रायंगल भी हो रहा है। उसी तरह एफ ओ सी ये भी राइट एंगल ट्रायंगल हो रहा है। उसी तरह ई ओ बी ये भी राइट एंगल ट्रायंगल हो रहा है। उसी तरह ए ओ डी ये हो रहा है ऑब्ट्यूस एंगल। उसी तरह एंगल ए ओ सी भी ऑब्ट्यूस एंगल हो रहा है। उसी तरह एफ ओ और बी भी ऑब्ट्यूस एंगल हो रहा है। उसी तरह ए ओ बी ये स्ट्रेट है, स्ट्रेट एंगल हो रहा है, इसको याद रख लेना है। अब ये देखिए which of the following are pair lines of the parallel, इसके अंदर पैरेलल लाइंस कौन से है आपको पहचानना है, सिर्फ पैरेलल लाइंस। अब देखिए ये दो लाइन बराबर है नहीं, ये ये दो लाइन बराबर है, ये पैरेलल है, ये दो नहीं है, पैरेलल नहीं है क्योंकि अलग छोटे और बड़े, ये भी पैरेलल नहीं है, इंटरसेक्ट है, ये पैरेलल है, ये दोनों लाइंस, ये दोनों पैरेलल है, बाकी के पूरे पैरेलल नहीं है, आप लोग लिखना है।
Which of the following lines are intersecting lines पहचानना। इंटरसेक्टिंग माने एक लाइन में से दूसरी लाइन गए तो इंटरसेक्ट हाँ कहते हैं। देखिए ये इंटरसेक्ट लाइन है, ये इंटरसेक्टिंग लाइन है, ये नॉट इंटरसेक्टिंग लाइन है, ये भी नॉट इंटरसेक्टिंग लाइन है, ये इंटरसेक्टिंग लाइन है। तो इस तरह आप इसको कर सकते हो। तो ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स के लिए। नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट एक्सरसाइज के बाद हम सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए एक्सरसाइज सॉल्व कर लीजिए। ऑल द बेस्ट. अगर कुछ डाउट होता है तो कमेंट करके बतला दीजिए। Best of luck.